कोरोना महामारी से परेशान चल रहा देश हाल ही में एक और खबर से तिलमिला उठा है। ये खबर है केरल के मलप्पुरम की, जहां एक प्रेग्नेंट हथनी को कुछ लोगों ने विस्फोटक से भरा अनानास खिलाकर बुरी तरह से जख्मी कर दिया, जिससे हथनी का जबड़ा बुरी तरीके से फट गया और वो दर्द से परेशान हो गई। अपने दर्द को कम करने के लिए या ये कहें कि मौत को अपने गले से लगा लेने के लिए हथनी तीन दिन तक नदी के पानी में खड़ी रही, लेकिन उसका दर्द कम नहीं हुआ और आखिरकार उसने दम तोड़ दिया। इस घटना को लेकर पूरे देश में रोष व्याप्त है। आम जनता से लेकर Bollywood सेलिब्रिटीज हो या नेता, हर किसी ने इस घटना की कड़ी निंदा की है और दोषियों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करने की मांग की जा रही है। इसी बीच इंदौर के M Group की प्रेसिडेंट Supriya Madan ने एक वीडियो शेयर करते हुए इस घटना की कड़ी निंदा की है और जनता से अपील की है कि वो अपने घर के आसपास रहने वाले आवारा पशु, जिनका कोई घर नहीं है, उनकी मदद के लिए आगे बढ़ें।
Hey all to the lovely viewers of Ghamasan.com. This is Supriya Madan, president of M Group. Ghamasan.com के माध्यम से मैं आपको बस एक यही मैसेज देना चाहती हूँ कि बीते दिनों जो केरला में एलिफेंट प्रेग्नेंट एलिफेंट को फायर क्रैकर पाइनएप्पल में फीड कराकर उस बेचारी की डेथ हुई थी और इस चीज़ का पूरे देश भर में विरोध किया गया है। तो मैं यही चाहती हूँ कि सिर्फ अपने घर से बैठ के आप विरोध ना करें, पर आपके आसपास जितने भी स्ट्रे एनिमल्स हैं जो भूखे हैं, क्योंकि अभी मौसम इस तरह का चल रहा है कि कभी बहुत ज़्यादा गर्मी और कभी बारिश होती है, तो जब बहुत ज़्यादा गर्मी हो तब उन्हें पानी पिलाएं, खाना दें और जब बारिश हो तो अपने घर में छुपने की जगह दें। अगर वो आपके घर के गैराज में या कहीं पे भी छुपे हुए हैं तो उन्हें प्लीज़ भगाएँ नहीं, क्योंकि इंसान बनने के लिए हमें बहुत कुछ महान चीज़ें नहीं करनी रहती हैं, छोटी-छोटी चीज़ें ही हमें महान बनाती हैं।
अपने वीडियो में supriya madan ने कहा कि हमारे घर के आसपास कई ऐसे पशु होते हैं जिनके पास रहने को जगह, खाने को खाना नहीं होता। ऐसे पशुओं का सहारा बने, उनके खाने पीने की व्यवस्था करें। अगर कोई पशु आपके घर के गैराज या किसी तरह रह सकने वाली जगह पर छुपा हुआ है तो उसे रहने दें, भगाएं नहीं, क्योंकि बरसात में पशुओं को छुपने की जगह नहीं मिल पाती है, इसलिए उनका सहारा बने और मदद के लिए आगे आएं। supriya madan ने कहा कि हमें महान बनने के लिए कुछ बड़ा करने की ज़रूरत नहीं है, छोटी-छोटी चीज़ें हमें महान बनाती हैं। हमारे चैनल Ghamasan डॉट कॉम के थ्रू supriya madan ने अपनी ये बात जनता तक पहुंचाने की कोशिश की है। हम भी उनकी इस बात का समर्थन करते हैं और आप सभी से अपील करते हैं कि अपने घरों के आसपास रहने वाले आवारा पशुओं का सहारा बने और उनकी सहायता करें। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.